अथर्ववेद का उपवेद आयुर्वेद विश्व का प्राचीनितम चिकित्सा विज्ञान माना जाता है किन्तु यह केवल चिकित्सा विज्ञान न होते हुए अपने आप में एक संपूर्ण जीवन विज्ञान है वैदिक काल से ही इसकी सुर्भी संसार में चारों और प्रसारित हो चुकी थी और इसी सुवास से आकरशित होकर कई सदियों से अनेक विदेशी छात्र भी हमारे देश में इस अनूठे विज्ञान का अध्ययन करने आते रहे हैं आज भी यह सिलसिला जारी है और आयुर्विज्ञान के ज्यान पिपासु विद्यार्थियों का प्रवाह गुजरात की और बहता रहता है जिसका एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है गुजरात आयुर्वेद युनिवर्सिटी जामनगर इस विश्वविद्यालाई की स्थापना भले ही सन 1967 में हुई परंतु उसके बीज तो सन 1946 में ही उस वक्त बोय गए थे जब नवानगर की राजमाता गुलाब कुवर्बा साहिबा एवं महाराजा जामश्री दिग्विजय सींजी ने जामनगर में श्री गुलाब कुवर्बा आयुर्वेद महाविद्यालाई की स्थापना की आयुर्वेद के प्रती अपने अप्रतीम आदर एवं श्रद्धा के कारण राजवंशी परिवार ने एक विशिष्ट स्थापत्य युक्त विशाल महालय नुमा भवन धनवंत्री मंदिर का निर्मान करवाया और उसे आयुर्वेद महाविद्यालाई के स्वरूप में सम आज को समर्पित किया नगर के श्रिष्ठी शेठ चत्रभुज काभी इसमें यत किंचित प्रदान रहा पर महारानी जी को इस महान कार्य में अपूर्व सहयोग मिला एक एलोपथी के सर्जन डाक्टर प्राण जीवन महता का एक एलोपथ होने के बावजूद उन्होंने ज स्थापित करने का बहु मूल्य कार्य किया आयुर्वेद की इस सेवा को देखते हुए भारत सरकार ने सन 1954 में आयुर्वेद में अनुसंधान हेतू Central Institute for Research in Indigenious System of Medicine की स्थापना जामनगर में की पूरे देश में यह अपने प्रकार का प्रथम रिसर्च इंस्टिट्यूट था इसके पश्चात 1956 में राष्ट्र का प्रथम आयुर्वेद सनातकोत्तर प्रशिक्षन केंद्र भी जामनगर में ही स्थापित हुआ 1965 में गुजरात आयुर्वेद युनिवर्सिटी अधीनियम पारित हुआ और इस तरह विश्व का प्रथम आयुर्वेद विश्वविद्या ले भी जामनगर में ही पांच जन्वरी 1967 को अस्तित्व में आया गुजरात आयुर्वेद युनिवर्सिटी द्वारा आयुर्वेदाचार्य यानि की B.A.M.S. आयुर्वेद वाचस्पती M.D. आयुर्विद्या वारिधी Ph.D. B.N.Y.S. P.G.D.Y.N. D.Net.Y.O.G. I.U. H.E. D.F.R.M. I.U. B.F.R.M. I.U. M.F.R.M. I.U. M.S.C. प्रमाणपत्र अभ्यास्क्रम सुचारू रूप से संचालित किये जा रहे हैं। अध्योपरांत गुजरात आयुर्वेद युनिवर्सिटी में 14,999 सनातक, 1333 अनुसनातक एवं 201 Ph.D. प्रशिक्षित हुए हैं। इसके उपरांत 669 चात्रों ने आयुर्वेदिक Pharmaceutical Science, Medicinal Plant Science, योग निसरगोपचार एवं आयुर्वेदिक Dentistry में प्रशिक्षन प्राप्त किया है। भारतियों के अलावा विदेशी मूल के करीबन 350 चात्रों ने भी आयुर्वेद एवं संबद्ध विज्ञानों में उपाधियां प्राप्त की हैं। इस विश्व विद्याले के सनातकों ने भारत और विदेश की धरती पर कुलपती, निदेशक, परामर्शक, प्राचार्य, आधी पदों को भी सुशोभित किया है। गुजरात आयुर्वेद युनिवर्सिटी जामनगर में आयुर्वेद एवं तत्संबद्ध विज्ञानों के अंतरगत, पारम परिक आयुर्विज्ञान शास्त्र तथा उस से संबंदित आधुनिक विज्ञान के विशयों का अध्ययन करवाया जाता है। आयुर्वेद के विशयों के अतिरिक्त छात्रों को एनाटोमी, फिजियोलोजी, पैथोलोजी, बायोखेमिस्ट्री, फार्मेकोलोजी और फार्मसिटिकल केमिस्ट्री का ज्यान भी दिया जाता है। यह विश्व विद्यालय विदेशी विद्यार्थियों के लिए आयुर्वेदाचार्य का पाठ्यक्रम तथा बीफाम आयू, एमफाम आयू, मेडिसिनल प्लांट्स पाठ्यक्रम शुरू करने वाला प्रथम विश्व विद्यालय है। आयुर्वेदिक medicinal plant sciences एवं आयुर्वेदिक pharmaceutical sciences विशयों में PhD पाठ्यकरम शुरू करने का श्रेय भी इसी विश्व विद्यालाय को प्राप्त है। अउशद निर्मानक शेत्र में एकस्व अधिकार पंजी करन पेटन्ट रजिस्ट्रेशन की और अपने कदम बढ़ा रहा है। इनके अलावा गुजरात के अन्य विस्टारों में दस महा विद्याले इस विश्व विद्याले से समलगनित हैं। इस विश्व विद्याले के साथ स्थानिक, राष्ट्रिय एवं आंतर राष्ट्रिय समस्थानों ने समझोता ग्यापन M.O.U किये हैं, आज जब मुल्यवन पांडू लिपियां नामशेश हो रही हैं, ऐसे समय में विश्व विद्याले ने 7,350 हस्त लिपियों को डिजिटल रूप में तब्दिल करने की व्यवस्था की है, और इस प्रकल्प के अंतरगत आज तक 900 से ज्यादा पांडू लिपियों के करीबन एक लाख प्रुष्टों के डिजिटलाइजेशन की प्रक्रिया पूर्ण की गई है, ये पांडू लिपियां विश्व विद्याले की वे आयुर्विज्ञान एवं अन्य विशयों के हजारों ग्रंथों एवं सामईकों से सम्रुद्ध है, यहां विद्यार्थियों को प्रातक काल से सायंकाल तक निरबाद अध्ययन करने की सुविधा प्राप्त है, ग्रंथाले से समलगन आईटी कक्ष के माध्यम से छात्र इं अपलब्द ज्यान का लाव उठा रहे हैं, आयुर्वेद को सफल चिकित्सा पद्धती के रूप में स्थापित करने हेतु, आउशधों का उत्तम होना एवं उनका प्रत्यक्ष ज्यान छात्रों को प्राप्त होना परम आवश्यक है, विश्व विद्याले परिसर में स्थ विविद उद्यानों में 275 प्रजाती के कुल 4000 अउशधिय व्रिक्ष एवं ससोई स्थित उद्यान में 170 प्रजाती के अउशधिय व्रिक्ष इस हेतु उपलब्द हैं, विश्व विद्याले के परिसर में पूर्ण चिकित्सा सुविधायुक्त दो चिकित्साले कार्यरत ह जिनमें आने वाले मरीजों को निशुल्क चिकित्सा प्रदान की जाती है। इन सेवाओं में स्वास्थ रक्षार्थ, स्वस्थवृत्त एवं योग विभाग, बच्चों की चिकित्सा हेतु, कौमार भृत्य विभाग, महिलाओं के लिए स्त्री रोग एवं प्रसूती अंत्र विभाग, आख, कान, नाक, कंठ, मुख तथा दंत रोगों के लिए शालाक्य विभाग, शस्त्र कर्म आवश्यक हों ऐसे रोगों के लिए शल्य विभाग, सार्व देहिक सामान्य रोगों की चिकित्सार्थ, काय चिकित्सा, द्रव्यगुन, रसशास्त्र एवं एक सिध्धान्त विभाग कार्यरत हैं। पुराने रोगों में अत्यन्त लाभप्रद और आयुर्वेद की विशेष्टा समान पंचकर्म चिकित्सा भी यहां उपलब्द है। परिसर में स्थित त्रिगर्भा कुटिर विश्व विद्याले का वैशिष्ट्य है। जहां कुटी प्रावेशिक विधी अनुसार काया कल्प का प्रयोग करवाया जा सकता है। आयुर्वेद का लक्ष्य स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा तथा रुग्णों का उपचार करना है। इस परिपाटी का वहन करते हुए विश्व विद्याले विभिन्न समय पर जामनगर के नजदीक स्थित अलग अलग गावों को गोद लेकर उसके हर व्यक्ति का स्वास्थ्य बरकरार रहे। इस हेतु विविद प्रकल्पों का आयोजन करता है। गुजरात आयुर्वेद युनिवर्सिटी आयुर्वेद के क्षेत्र में किये जाने वाले अनुसंधानों के लिए विश्व प्रसिद्ध है। पूर्ण साधन सज्ज विविद प्रयोगशालाएं, सुसज्ज फार्मसी तथा आधुनिक नैदानिक साधनों से लेस चिकित साले यहाँ पर होने वाले अनुसंधानों को वईज्यानिक प्रामानिकता प्रदान करते हैं। भारती आयूर्विज्यान के क्षित्र में होने वाले अनुसंधानों को प्रकाशित कर विश्व के वईज्यानिक जगत के सामने लाने के लिए विश्व विद्याले द्वारा आयू नामक रिसर्च जर्नल प्रकाशित किया जा रहा है जो की आयूर्विज्यान के सुप्रस प्रानिज परिक्षणों के लिए विश्वविद्यालए में एक एनिमल हाउस भी है इसके अलावा विश्व विद्याले में राष्ट्रिय एवं आंतर राष्ट्रिय स्थर के विविद्प्रकल्प भी कार्यरत है प्रकल्पों के नियमन एवं संवर्धन हेतु एक विशेश विभाग Department of Projects का गठन भी किया गया है सतत्षिक्षण किसी भी शिक्षणिक संस्थान का हार्द होता है गुजरात आयर्वेद युनिवर्सिटी ने भी इस कार्या योजन को मूर्त स्वरुप्रदान करते हुए युनिवर्सिटी स्कूल ओफ कंटिनुइंग एजुकेशन की रचना की है इस विश्व विद्यालय में विद्यार्थियों के सरवांगिन विकास हेतु, खेलकूद, परवतारोहन, सांस्कृतिक प्रवृतियां इत्यादी के लिए विशेश आयोजन किया जाता है एवं विविद्स परधाओं में प्रतिभागिता हेतु, उन्हें प्रोच्साहित किया जाता है सामाजिक समरस्ता एवं समाज सेवा का भाव उजागर करने हेतु, राष्ट्रिय सेवा योजना प्रकल्प भी यहां कार्यरत है इन सब प्रवृत्तियों का मूल भूत उद्देश्य यह है कि विश्व विद्याले का कार्य केवल शिक्षा प्रधान करना ही नहीं है किन्तु स्वस्थ और समर्थ समाज का निर्मान करते हुए राष्ट्र की चेतना में सकारात्मक परिवर्तन लाना और प्राचिन भारतिय आयुर्विज्ञान को प्रत्येक घर में स्थापित कर उसे चिकित्सा की मुख्य प्रणाली बनाने हेतु अग्रेसर करना भी है भगवान धन्वंतरी के आशिर्वाद से सर्वे संतु निरामया की वैदिक संकल्पना को सिद्ध करने के लिए गुज्रात आयुर्वेद युनिवर्सिटी पूर्ण रूप से कटी बद्ध है सर्वे भवन्तु सुखिनह सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माकश्चि दुख भागभवे ओम् शांति ही शांति ही शांति ही शांति ही अरल खर अर जख्यों सकतै ही शांति हirtांति ही शांति ही शांति ही शांति ही कि युज झाल छॉटर द रजया थांति ही शांति है झाल